नमस्कार साथियों, The DigniTy के यूट्यूब चैनल में मैं आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बिहार सरकार द्वारा या बिहार के आयोग द्वारा बीपीएससी के द्वारा जो एसआई का पोस्ट है या आपका जो है Sub-Inspector जो है उसके लिए जो आपकी पोस्ट निकाली गई है उसकी चर्चा इस वीडियो में करेंगे। अब उम्मीद जो है वो बच्चे तो बहुत कुछ लेकर चल रहे थे कि क्या ये सार्वजनिक भर्ती है जिसमें सभी बच्चे आपका जो है आ सकते हैं, ये भर्ती किस प्रकार की है, इसमें कितने पद हैं, इन सारे विषयों की चर्चा आज हम इस वीडियो में करेंगे और उम्मीद करता हूं आप वीडियो अंत तक देखेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब सबसे पहले हम चलते हैं notification की तरफ और ये notification आप भी डाउनलोड कर सकते हैं BPSSSC आपका dot nic dot in website से। और जैसे ही आप जाएंगे देखिए ये आपके सामने है बीपीएससी आपका जो है Bihar Police Subordinate Service Commission जो है, इसमें आप जो है जैसे ही आप जाएंगे तो सबसे पहले आपको ये चार कॉलम दिखेंगे, है ना, Bihar Police Prohibition Department, Bihar Fire Service, Forest Department और आपका मिसलिनियस, है ना। अभी अगर बात की जाए तो जो आपका एसआई की पोस्ट आई है वो आपका जो है प्रोहिबिशन डिपार्टमेंट में आई है और ये आप देख रहे होंगे कि सबसे पहले ये जो notification है ये दिख रहा है दो तारीख का है, apply online for the post of sub inspector prohibition and prohibition excise and registration department government of Bihar and sub divisional fire station officer in Bihar fire service home department. इसका मतलब इन्होंने बताया है कि भाई ये जो आपका एसआई है ये एसआई किस डिपार्टमेंट से संबंधित है। याद रखिएगा ये जो एसआई है Sub-Inspector जो है ये सार्वजनिक पुलिस विभाग की आपकी नहीं है, पुलिस विभाग की भर्ती अभी आनी बाकी है, लेकिन ये भी एक बहुत अच्छा पद है। अब हम इसकी चर्चा आगे कर लेते हैं। एक बार जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये नया एक पोर्टल ओपन होगा जिसमें दो चीजें दी गई हैं। भाई सबसे पहला तो रजिस्ट्रेशन दिया गया और रजिस्ट्रेशन में दिया गया है साफ साफ कि जो रजिस्ट्रेशन है वो चार पांच दो हजार तेईस से, मतलब कल से आपका जो है रजिस्ट्रेशन प्रारंभ हो जाएगा, क्योंकि आज तीन मई है, कल से आपका जो है रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएगा। अब एक बार जो है इसका एडवर्टाइजमेंट जो है हम उसे देख लेते हैं। एडवर्टाइजमेंट की अगर बात की जाए तो जैसे ये एडवर्टाइजमेंट वाले ब्लॉक में आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये पूरा का पूरा जो है ये आपका notification ओपन हो जाएगा। अब एक बार इस notification को देख लेते हैं, योग्यता क्या है, पद कितने हैं, किस किस विभाग में है, है ना। अब यहां पर दिया है कि देखिए मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग बिहार सरकार में अवर निरीक्षक मद्य निषेध Sub-Inspector प्रोहिबिशन एवं बिहार अग्निशमन सेवा जो है आपकी जो है आरक्षी शाखा में आपके sub divisional fire station officer के पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। मतलब दो आपके विभाग हैं, एक तो विभाग है आपका मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग, एक तो ये है, और दूसरा आपका बिहार अग्निशमन सेवा जो है, इन दो विभागों के अंतर्गत Sub-Inspector की आपकी जो है भर्ती निकाली गई है। ठीक है, चलिए तो विभाग क्लियर है आपको, हाँ विभाग पूरी तरह से क्लियर है। अब आगे की चीज बता दीजिए सर। अब आगे की बात करें तो देखिए ये दोनों दिया गया है कि भाई अवर निरीक्षक मद्य निषेध Sub-Inspector प्रोहिबिशन का जो है वेतनमान कौन सा होगा, लेवल सिक्स का होगा।
संख्या कितनी है? 11। कितनी है? 11। तो बहुत कम संख्या है, लेकिन आप ये मानकर चलें कि ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये सार्वजनिक आपकी जो पुलिस विभाग की है वो भर्ती नहीं है, वो भर्ती अभी आना शेष है और ऐसा उम्मीद है कि मई के आसपास तक वो भर्ती आएगी। आगे बढ़ते हैं भाई, आपका सब डिविजनल जो फायर स्टेशन ऑफिसर है उसमें भी वेतनमान लेवल सिक्स का ही दिया जाएगा। इसमें आपका जो है टोटल आपकी जो पोस्ट है वो कितनी दी गई है? तिरपन, फिफ्टी थ्री, जैसा कि आप notification में देख रहे हैं, है ना। चलिए अब इससे आगे हम बढ़ते हैं भाई, इस notification में आगे क्या-क्या दिया गया है। भाई notification में सबसे पहले पद हमें पता चल गया। अब पद के बाद अगर हम देखें तो आवेदन की पात्रता कैसे है, मतलब अभ्यर्थी कौन है जो भर सकते हैं। सामान्य जो है यहां पर बताया कि भाई पुरुष, महिला या थर्ड जेंडर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। अब आपकी शैक्षणिक योग्यता जो है वो यहां पर दी गई है। शैक्षणिक योग्यता जो है वो है आपका कि किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा आपका, या कहा जाए तो ग्रेजुएट होना जरूरी है, ग्रेजुएट होना अनिवार्य है, ठीक है। तो एकदम क्लियर रखिएगा कि जो ग्रेजुएट हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। आयु सीमा की बात की जाए, एज की बात की जाए तो आयु सीमा में देखिए आपका जो है उम्र की गणना जो है एक एक दो हजार तेईस से, मतलब एक जनवरी 2023 के आधार पर की जाएगी। और आपका जो है यहां पर इन्होंने बताया है कि भाई प्रमाण पत्र कैसे कैसे होना चाहिए। अगर आप पुरुष वर्ग से हैं तो देखिए आपकी न्यूनतम आयु दी गई है 20 वर्ष और अधिकतम दी गई है 37, जो जनरल वाले, ठीक है। तो जनरल वाले जो हैं, अगर आप जनरल से हैं तो मेल हैं तो मेल की आपकी न्यूनतम 20 है, अधिकतम 37 है। अगर आप महिला हैं तो 20 है आपकी न्यूनतम और अधिकतम कितनी है 40, ठीक। ये किसके लिए है? ये आपका जनरल वाले वर्ग के लिए है। पिछड़ा वर्ग में अगर देखा जाए तो न्यूनतम 20 अधिकतम 40 है। तो अगर आप ओबीसी से हैं तो 20 और 40 आपकी एज लिमिट है। अगर आप अनुसूचित जाति जनजाति से हैं, एससी एसटी से हैं तो न्यूनतम 20 और अधिकतम 42, मतलब दो साल जो है वो आपको ज्यादा दिए गए हैं एससी एसटी में, ठीक है। <coughs> सॉरी, आगे बढ़ते हैं। अब बिहार के वैसे सरकारी सेवक जो उच्चतर वेतनमान की सेवा में जाने के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेने हेतु अधिकतम पांच वर्ष आपका जो है, फाइव ईयर आपका जो है उसकी छूट मिलेगी अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं। अगर आप बिहार सेवा में हैं तो आपको पांच वर्ष की इसके अतिरिक्त छूट दी जाएगी, ठीक है। यहां पर अगर आप असैनिक है, ये दिया है असैनिक पदों पर नियुक्ति हेतु, अगर आप भूतपूर्व सैनिक हैं, ठीक है, तो तीन वर्ष की और एक्स्ट्रा आपको छूट दी जा सकती है। अब यहां पर शारीरिक मापदंड बताया गया है कि भाई क्या होना चाहिए। जनरल वालों के लिए न्यूनतम जो आपकी हाइट है वो एक सौ पैंसठ मीटर है।
ओबीसी के लिए 160 मीटर है, अनुसूचित जनजाति जाति के लिए 160 मीटर है, महिलाओं के लिए 155 मीटर है, ठीक है। और ये सीना दिया है, आप इस notification को देख लीजिएगा। वजन जो है, वेट जो है वो भी यहाँ पर दिया गया है। नियुक्ति की प्रक्रिया क्या होगी, चलिए सर आपने जो है ये बता दिया, आवेदन कब से होगा, रजिस्ट्रेशन कब से होगा, कितने पद हैं वो बता दिया, एसआई कौन सा है वो बता दिया, आयु सीमा कितनी है वो बता दिया। अब ये बता दीजिए कि सिलेक्शन कैसे होगा। तो अब सिलेक्शन की अगर बात करें तो देखिए कुछ चरण दिए गए हैं। सबसे पहले लिखित प्रतियोगी परीक्षा होगी आपकी, ठीक है। अब यहाँ पर दिया गया है कि भाई आपकी जो परीक्षा है, आवेदन सही पाए जाएंगे, उसके लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लिखित परीक्षा दो चरण में होगी, एक तो प्रारंभिक और दूसरी मुख्य परीक्षा, है ना। और सभी आपके जो पत्र हैं वो किस पर आधारित होंगे, बहुविकल्प पर, मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे। अब जो प्रारंभिक परीक्षा होगी, जो पहला चरण होगा, उसमें 200 अंकों का एक पेपर होगा, जिसमें टोटल संख्या कितनी होगी क्वेश्चनों की, वो होगी 100। ये लिखा हुआ है सामने, है ना। 200 आपके अंक होंगे, 100 नंबर का होगा और आपको टाइम लिमिट दिया जाएगा 2 घंटे, ठीक है। तो ये तो आपके प्री का दिया गया। इसमें से 30% से कम अंक वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में नहीं जाएंगे, मतलब इन्होंने मिनिमम क्वालिफाई भी बता दिया है कि 30% तो होना ही चाहिए, ठीक। अब दूसरे चरण में क्या होगा भाई, दूसरे चरण में प्रारंभिक परीक्षा में जो सफल होंगे उन्हें दूसरे चरण में अवसर मिलेगा। इसमें दो प्रश्न पत्र होंगे, दो पेपर होंगे। पहले में 200 अंक होंगे जिसमें हिंदी का 2 घंटे आपको दिया जाएगा, ठीक है। यहां पर दिया है हिंदी का 2 घंटे का होगा जिसमें 100 प्रश्न होंगे और वही 30% अंक जो है वो आपको लाना अनिवार्य है। तो पहला पेपर होगा हिंदी का मेंस में, ठीक है। दूसरा पेपर जो है वो सामान्य अध्ययन मतलब जनरल नॉलेज, सामान्य विज्ञान, जनरल साइंस, नागरिक शास्त्र जो है, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित, मानसिक योग्यता मतलब मेंटल एबिलिटी जो है, इसका आपका पेपर होगा। इसमें भी 200 नंबर होंगे और आपका प्रश्नों की संख्या 100 होगी, मतलब दो पेपर होंगे, ठीक है। चलिए अब इससे आगे बढ़ते हैं। तो चलो सर आपने ये भी बता दिया कि क्या-क्या होगा, ठीक। उसके बाद जब आप ये क्वालिफाई कर लोगे, जब आप ये पेपर दे लोगे प्रथम चरण और द्वितीय चरण, उसके बाद आपके शरीर का मापदंड होगा, आपका जो है मेजरमेंट होगा, उसके में आपका जो है आपका फिजिकल टेस्ट भी होगा। दौड़ दी गई है कि भाई अगर आप जो है, आप अगर पुरुष वर्ग के हैं तो एक मील आपको 1.6 किलोमीटर जो है वो 6 मिनट 30 सेकंड में दौड़ना पड़ेगा। महिलाओं के लिए वही 1 किलोमीटर है आपका, ठीक। अच्छा, यहां पर मील है और महिलाओं के लिए किलोमीटर, इस चीज का ध्यान रखिएगा। तो महिलाओं का जो 1 किलोमीटर की दौड़ है उसमें समय दिया जाएगा 6 मिनट का, मतलब आपका जो है ये जो 600 मीटर जो है वो घटा दिया गया है महिलाओं के लिए, ठीक। उसके बाद ऊंची कूद होगी, लंबी कूद होगी, गोला फेंक होगा, ठीक है। उसके बाद महिलाओं के लिए भी दिया गया है, आपका जो थर्ड जेंडर है उनके लिए भी दिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से करके आपके ये जो notification है ये दिया गया है। अब अगर बात की जाए तो आपका जो है इसमें आरक्षण की बात की जाए तो देखिए अनुसूचित जाति जो है, एससी वाले जो है, उनके लिए चार पदों की संख्या जो है वो आरक्षित है। बाकियों की अगर बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अनारक्षित कौन कौन सा है, ठीक है? वो सारा आपका जो है इस notification में आप देख लेंगे एक बार तो बहुत अच्छे से आपको जो है चीज़ें समझ में आ जाएँगी। अब जो तिरपन पद है उनके लिए भी कैसे आरक्षण है वो भी दिया गया है यहाँ पर, ठीक है? तो 11 पद और तिरपन पद दोनों के लिए पूरी तरह से विधिवत तरीके से बताया गया है। अब सबसे बड़ा प्रश्न ये आता है कि सर, क्या ये पूरी तरह से भर्ती वो है जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे? तो बिल्कुल मैं आप सभी से क्षमा प्रार्थी हूँ, ये वो भर्ती नहीं है जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे। लेकिन हाँ, अच्छी भर्ती है, आप चाहें यदि आप ग्रेजुएट हैं और पेपर भी कोई टफ नहीं है, आपका प्रारंभिक पेपर भी सामान्य है और आपका जो दूसरा चरण है, जो मेंस चरण है, वो भी सामान्य है, तो अगर आप देना चाहते हैं तो आप इस फॉर्म को चार अप्रैल आपका सॉरी चार मई से आपका जो है रजिस्ट्रेशन प्रारंभ हो जाएगा। आप यहाँ से कार्यक्रम को आगे बढ़ा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपने चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा। धन्यवाद।